अदीत में ऐसे कई योगी हुए हैं, जो आज भी किसी न किसी रूप में मौजूद हैं। उन्हें निर्मान काया कहते हैं, जो अपना शरीर फिर से बना लेते हैं। शायद ऐसा सौ साल बाद हो, तो भौतिक शरीर को छोड़ने के बाद अचानक समय कोई समस्या नहीं रह जाता। सद्कुरू, क्या समय की यात्रा संभव है? क्योंकि कहा जाता है कि बाबा जी हजारों वर्षों से हिमाले में रह रहे हैं, ऐसी चीज़े कहीं जाती हैं, तो मैं जाना चाहती हूँ कि आप इस बारे में क्या सोचते हैं। ये सब किसी ने बाबा जी के बारे में बहुत पहले कुछ कहा था, अब सभी उनकी बाते करने लगे हैं, उनके बारे में फिल्मे बनाने लगे हैं, हर कोई उन्हें हर जगा देखने लगा है। जो बात लोगों के अनुभव में नहीं है, उसके बारे में बोलने से मैं हमेशा परहेज करता हूँ, क्यूंकि लोगों का अपनी कलपना पर कंट्रोल नहीं है, वे भ्रम में पढ़ जाएंगे। नब्बे प्रतिश्य धर्म सिर्फ भ्रम हो गया है, क्योंकि लोगों का अपनी कलपना पर कंट्रोल नहीं है, है ना। देखिए, मान लीजिए मैं अभी परियों की बातें शुरू कर दूँ, तो लोग उन्हें सफेद बादलों में देखने लगेंगे। तो जब ऐसी चीज की बात की जाती है, जो लोगों के अनुभव में नहीं है, तो हमेशा लोगों के किसी भी समूह में, सबसे बेवकूफ लोग उसे सबसे पहले देखते हैं। वो धिमान व्यक्ती बैठ कर सोचेगा कि हो क्या रहा है, पर सबसे मूर्ख लोग परियों और देवताओं को तुरंट देखने लगेंगे। हाया ना, हाया ना, ये हकीकत हाया नहीं। सिर्फ इसी लिए कि उनका अपनी कलपना पर कोई कंट्रोल नहीं है, वे तुरंट देखना शुरू कर देते हैं, वे जूट नहीं बोल रहे हैं, वे देखना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उनकी कलपना उनके नियंत्रण में नहीं है, तो मैं बाबा जी की बात नहीं करना चाहता क्योंकि उनके नाम पर बहुत बातें हो चुकी है पर क्या ऐसा संभव है अतीत के कई योगी आज भी किसी रूप में मौजूद है वे अपने शरीर के सबसे बारीक हिस्से को बरकरार रख कर मौजूद रहते हैं जब भी उन्हें जरूरत महसूस होती है वे अपना पुराना शरीर फिर से बना लेते हैं उन्हें निर्मान काया कहते हैं ऐसे लोगों को निर्मान काया कहते हैं जो अपनी काया को फिर से बना लेते हैं गौतम बुद्ध को एक निर्मान काया योगी माना जाता है ऐसे कई योगी हैं जो पहले जैसा शरीर बना सकते हैं एक युवा शरीर जैसा उन्हें पसंद था शायद सौ साल बाद, हजार साल बाद, चाहे जितने भी साल हो क्योंकि वर्षों की संख्या कोई मुद्दा नहीं है जिसे आप समय कहते हैं, वो इस शरीर के लिए एक तरह का है और दूसरे शरीर के लिए दूसरी तरह का है ना देखिए आपके शरीर के लिए 10 साल यानी इतना, 20 साल इतना, 30 साल उतना, 70 वर्ष उतना मान लीजिए एक कुत्ता है तो आपका एक साल उसके अनुभव में शायद 15 साल हो है ना आप एक कीडे को देखें, तो शायद आपका एक दिन उसके लिए पचास साल हो क्योंकि उसकी उम्र दो दिन की है, तो समय का अनुभव और प्राणियों का समय का अनुभव बहुत अलग होता है, इस ग्रह के जीवन में सौ वर्ष शायद एक सकेंड हो, हम गणना नहीं जानत पर ये बहुत छोटा है, तो ऐसा सिर्फ इंसानी द्रिष्टी कोंड से नहीं है, हर चीज की हमारी जीवन काल से तुलना नहीं करनी चाहिए, उस प्राणी के जीवन में भी ऐसा ही है, शायद हमारा अनुमान अलग हो, पर उस प्राणी के हिसाब से वो समय अलग है, तो तब समय समस्या नहीं होता, आप देखेंगे कि अपने अंदर एक खास तरह का अनुभव पाने के बाद आप कहीं एक या दो घंटे बैठेंगे, तो वो समय आपको एक मिनिट जैसा लगेगा, समय का अनुभव हमेशा कई चीजों से तै होता है, जीवन की सामान ये प्रक् ही होते हैं, 24 घंटे एक साल की तरह लगते हैं, है ना, तो समय हमेशा एक सापेक्ष अनुभव होता है, जैसे जैसे आपकी उरजाएं तीवर होंगी, आप देखेंगे कि समय और तेजी से बीतेगा, यदि आप बहुत तीवर अवस्था में हैं, तो 24 घंटे एक मिनिट की तरह गुजर जाएंगे, बस यूँ ही, तो क्योंकि जब आप अपने भीतर तीवरता से जीते हैं, तो एक साल बहुत जल्दी बीच जाता है, पता नहीं चलता कि क्या हुआ, पीछे मुड़कर देखने से पहले साल बीच जाते हैं, क्योंकि जीवन में तीवरता है, जैसे जैसे आपका अनुभव ज्यादा तीवर होगा, आप देखेंगे कि समय जल्दी बीच जाएगा, तो जब आप अपना भौतिक शरीर छोड़ देते हैं, वो मिट्टी का शरीर जिसे आपने धर्ती से उठाया था, तब अचानक समय कोई मुद्दा नहीं रह जाता, सौ साल जैसा कुछ नहीं होता, वो बस एक पल होता है, तो शायद वे बस एक पल बाद वापस आए हों, पर आपको लगा कि वे 500 साल बाद आए, उनके अनुभव में वे बस घूमें और वापस आ गए, पर आपके अनुभव में 500 साल बीच गए, तो मैं इस बारे में जितना ज्या आपके एक रूप से नहीं बोला जा सकता, आज क्या आप जानते हैं, आधुनिक विज्यान फजी लोजिक की बात कर रहा है, फजी लोजिक यानि तर्क नहीं है, पर वे अतारकिक होना स्विकारना नहीं चाहते, वैज्यानिकों के लिए अतारकिक होना शर्म की बात है, तो तो अगर हमने इस पर और बातें की तो हम फजी बन जाएंगे